नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, जो विद्यार्थी hindi sahitya से असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं और अभी-अभी जो सामान्य ज्ञान की परीक्षा देकर निवृत्त हुए हैं, मुझे उम्मीद है कि आपकी सामान्य ज्ञान की परीक्षा अच्छी गई होगी और जैसी तैयारी आपने की थी आशा अनुरूप आपका पेपर गया होगा। उसके बारे में सामान्य ज्ञान के विशेषज्ञ वो बात कर रहे होंगे और करते रहेंगे। मैं यहाँ उपस्थित हूँ एक खास वजह से, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक Online test series एक मार्गदर्शन के रूप में हम चला रहे हैं। यह Online test series काफ़ी कुछ विद्यार्थी पूछ रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि मैं इस सीमित समय में क्या कर पाता हूँ, क्योंकि आपको मालूम है कि 17 मार्च के आसपास आपका पेपर घोषित हो चुका है hindi sahitya का, और हमारी उम्मीद है, हमारी आशा है और हमारी शुभकामनाएं भी है कि समय पर पेपर हो <coughs> और होना चाहिए। तो कुल मिला के जनवरी का पूरा महीना या फरवरी मार्च, ज़्यादा समय नहीं है, लगभग 70 एक दिन का समय हमारे पास है। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक सामान्य टेस्ट सीरीज या कुछ प्रश्नों की श्रृंखला चलाई जा सकती है। तो जैसा आप देख रहे हैं कि मैं 13 जनवरी 2024 से इसे प्रारंभ करूंगा, क्योंकि आप 7 तारीख को परीक्षा देंगे, एक दिन रेस्ट भी करेंगे, तो अगर 8 से पढ़ना शुरू करें, 9 से पढ़ना शुरू करें, तो 5-5 दिन का अंतराल इस टेस्ट सीरीज में रहेगा। ज़्यादा बड़ा इसका और ज़्यादा बहुत आ, कोई जटिल शेड्यूल नहीं है। 5-5 दिन के अंतराल से 10 टेस्ट होंगे। आपके दोनों पेपर में 10 यूनिट हैं, तो एक एक यूनिट का एक एक टेस्ट होगा। तो और उसके बाद में एक एक टेस्ट हम पूरे सिलेबस का लेंगे। फर्स्ट पेपर का पूरा सिलेबस का एक टेस्ट, सेकंड पेपर के पूरे सिलेबस का एक टेस्ट, तो कुल मिला के 10 टेस्ट हो गए आपके एक एक यूनिट के, और 2 हो गए मेगा टेस्ट कह लीजिए या संपूर्ण पाठ्यक्रम के टेस्ट कह लीजिए, तो 12 टेस्ट हैं। बहुत ज़्यादा टेस्ट मुझे लगता है कि अगर 20-25 टेस्ट किए जाएं, रोज़ाना किए जाएं, तो वो भी ठीक बात नहीं है, क्योंकि टेस्ट बनाना भी अपने आप में एक बड़ा मुश्किल काम है और बहुत सारी उसमें रेशो का ध्यान रखना पड़ता है, बहुत सारी सावधानियाँ उसमें होती है, तो अपने आप में एक पेचीदा काम हो जाता है और बहुत जल्दी जल्दी टेस्ट देना कोई मुझे ठीक नहीं लगता। इसलिए कुल मिला के 12 टेस्ट, 2 बार पाठ्यक्रम का इसमें रिवीजन होगा। और मैं कोशिश करूंगा कि इसको इतना जल्दी समेट सकें, क्योंकि 13 से हम स्टार्ट करेंगे तो मुझे लगता है कि ये फरवरी के अंत में समाप्त हो जाएगी, ऐसा मैं कोशिश करूंगा। तो आपको लगभग 10 दिन या 15 दिन आपको ज़रूर मिलेंगे, या मान लीजिए 4-5 मार्च के आसपास यह समाप्त हो तो भी आपको 10 से 15 दिन मिलेंगे, ताकि आप तीसरी बार भी पाठ्यक्रम को रिवीजन कर सकें।
अगर इतना आसान शेड्यूल है तो यहाँ पर बातचीत करने का मतलब क्या? इसकी मैं एक थोड़ी सी, मुझे लगता है कि हम बातचीत इसलिए कर रहे हैं कि जो प्रोग्राम है वो साझा कर ले कि मैं क्या करने वाला हूँ और आप उसके साथ साथ क्या क्या कर सकते हैं। एक छोटा सा मैंने हिंट आपको दिया है, शेड्यूल तो मैं डाल दूंगा जहां आपका टेस्ट होगा वही है ना, लेकिन ये दस टेस्ट है ना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, दो टेस्ट तो संपूर्ण पाठ्यक्रम के ही, एक पेपर के अलग अलग। ये दस टेस्ट यूनिट वाइज, तो इसमें दोनों पेपर एक साथ चलेंगे। एक तो क्या संतुलन बना रहे थोड़ा सा, यूं मुझे लगता है कि किसी के भरोसे बैठ के किसी के बिल्कुल एकदम मत्थे टिक के तैयारी नहीं करनी चाहिए विद्यार्थी को। इसमें दोनों पेपर एक साथ चलेंगे। जैसे पहला टेस्ट है तो फर्स्ट पेपर की पहली यूनिट, फिर दूसरा टेस्ट सेकंड पेपर की पहली यूनिट, फिर तीसरा टेस्ट फर्स्ट पेपर की दूसरी यूनिट। ठीक है, यानी एक टेस्ट पहले पेपर का होगा तो उसी के साथ अगला टेस्ट है वो दूसरे पेपर का हो जाएगा, तो दोनों पेपर साथ साथ खत्म होंगे एक साथ। तो थोड़ा सा उसमें क्या है कि विभिन्न अभिरुचियां बनी रहेगी। और चाहें तो आप इसको यूं भी कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए पाँच पाँच दिन से टेस्ट हो रहे हैं, तो आप टारगेट करेंगे भाई दस दिन में मुझे दोनों पेपर की एक एक यूनिट तैयार करनी है, ऐसा भी आप टारगेट बना सकते हैं, अपने अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं। मैं एक बात विशेष रूप से आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे मान लीजिए फर्स्ट पेपर है जो भाषा, लिपि और काव्य शास्त्र का है, उसमें जो चौथी और पांचवी यूनिट है उसमें कुछ काव्य रचनाएं जिनकी बारी यहाँ आएगी सातवीं और नौवीं टेस्ट में। लेकिन मेरा आपसे निवेदन है कि आप पहले टेस्ट के दिन से ही चौथी और पांचवी यूनिट को साथ साथ पढ़ना प्रारंभ करें। मैं ये विशेष बातें करने के लिए यहाँ यूट्यूब पर उपस्थित हुआ हूँ, नहीं तो इसका इतना ज़्यादा प्रचार प्रसार मैं करता भी नहीं। जो विद्यार्थी जिन जो परिचित हैं, कोई पचास साठ पंद्रह बीस विद्यार्थी वो ही जुड़ जाए, पांच जुड़ जाए तो भी कोई बात नहीं है, बहुत ज़्यादा मतलब भीड़ की ऐसी कोई आवश्यकता भी नहीं है। जो फ़ायदा उठाना चाहिए, और मुझे लगता है कि मुझसे जो फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि ऐसे बहुत सारे अध्यापक हैं जो अभी भी ये टेस्ट सीरीज या मतलब चलाएंगे और सभी बहुत अच्छा कर रहे हैं। <coughs> मैं इसलिए कर रहा हूँ कि पहले से कुछ विद्यार्थी जुड़े हुए तो उनको फ़ायदा हो, नए जुड़े तो ठीक, नहीं जुड़े तो कोई बात नहीं, जिनको जहाँ उचित लगे वहाँ तैयारी करें और जहाँ सुकून और जहाँ रिलैक्स हो सके वही तैयारी करें। ठीक है, तो मुझे लगता है कि चौथी और पांचवीं यूनिट की बारी तो वहाँ आएगी सातवीं और नौवीं टेस्ट में, लेकिन आप पहला टेस्ट की तैयारी करने के साथ साथ रोजाना चाहे दो घंटे एक घंटे अपना टाइम शेड्यूल फिक्स करें, लेकिन आप वहाँ उसको मत छोड़ें, क्योंकि वहाँ रचनाओं को थोड़ा सा मैनेज करना, बड़ी रचनाओं को मैनेज करना मुश्किल काम होता है। तो मैं खास तौर से इसीलिए उपस्थित हुआ हूँ कि आप इस चीज़ को साथ साथ शुरू करें। दूसरी बात, जो सेकंड पेपर है इतिहास का, उसमें जो पांचवी यूनिट है जिसमें गद्य रचनाएं हैं, और मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें जो aadhunik kal है, जो चौथी यूनिट है, इन दोनों यूनिट को भी आप पहले दिन से पढ़ना स्टार्ट करें। जैसे गद्य रचनाएं हैं तो इसमें बहुत सारी रचनाओं के नाम हैं, बहुत सारा डेटा है, तो आप दो पेज का चार पेज का रोजाना कोटा बनाएं कि मुझे रोज इतना याद करना ही करना है। ऐसा नहीं है कि आप जैसे चौथे और पांचवें टेस्ट में, जैसे आठवें और दसवें टेस्ट में इनकी बारी आ रही है ना, आठवें टेस्ट में और दसवें टेस्ट में जो सेकंड पेपर है उसकी चौथी पांचवीं यूनिट की बारी आ रही है, तो ऐसा नहीं है यहीं आके पढ़े, नहीं तो आप आदिकाल में आपको मैटर कम लगेगा, स्वाभाविक सी बात है। आदिकाल बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और ये aadhunik kal बहुत लेट तैयार होगा, इसमें समय लगेगा, है ना। पांचवी यूनिट है उसको बहुत समय लगता है। इसका एक तरीका यह भी हो सकता था कि मैं पांचवी यूनिट को सभी में बांट देता, है ना, यहाँ नाटक रख देता, उपन्यास रख देता, यहाँ कहानी एकांकी रख देता, यहाँ संस्मरण रेखा चित्र। लेकिन मुझे लगता है इसमें विकल्प बनने में बड़ी समस्या है, क्योंकि पेपर में आपके वो गद्य के प्रश्न आते हैं वो एक साथ आते हैं और उनके विकल्प भी ऐसे होते हैं। यहाँ पांचवी यूनिट का टेस्ट अगर पांचवी यूनिट में लिया जाए पूरी का एक साथ, तो सही पेपर वहीं बनेगा। आप नाटक के दस प्रश्न अगर आदिकाल में डाल देंगे तो उससे कोई ज़्यादा मतलब मूल्यांकन होता नहीं, मेरी ऐसी समझ है, मेरा ऐसा मानना है। तो चौथी यूनिट पूरी अलग टेस्ट में और पांचवी यूनिट पूरी अलग टेस्ट में, लेकिन अगर आप उसको यहीं पढ़ेंगे, पहले नहीं पढ़ेंगे, तो ये यूनिट यहाँ पूरी नहीं होगी पाँच दिन में। आदिकाल दो दिन में पूरा हो जाएगा, इसको पूरा करने में सात दिन लगेंगे। ऐसी समस्या आ सकती है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों की चौथी पांचवी चौथी पांचवी जो यूनिट है उसको एक साथ याद करें। <coughs> दूसरा मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे हम बात कर रहे हैं कि भी जो टेस्ट होंगे उनके सॉल्यूशन भी दिए जाएंगे, तो मुझे लगता है कि प्रत्येक टेस्ट जो भी होता है उसमें दो प्रकार के प्रश्न रहते हैं। कुछ प्रश्न ऐसे रहते हैं जिसमें डेटा होता है, रचना का नाम पूछ लिया। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो वन लाइनर क्वेश्चन होते हैं, उनके नीचे चार चार पंक्तियां होती है जिनकी हम इसको विश्लेषणात्मक प्रश्न कह सकते हैं। तो ऐसे प्रश्नों को वास्तव में व्याख्या की जरूरत होती है। तो जो ये दस टेस्ट है इसकी हम व्याख्या भी करेंगे, जिनको लगे आवश्यकता हो वो व्याख्या देख लें, और जिन्होंने पहले पढ़ रखा है पूरा, जिनको लगता है कि hindi sahitya ka itihas बहुत अच्छे से तैयार है, भारतीय काव्यशास्त्र बहुत अच्छे से तैयार है, व्याख्या की हमें जरूरत नहीं है, तो फिर वो मत देखें। लेकिन ये जो दस टेस्ट हैं उसकी हम व्याख्या भी करेंगे, यूनिट वाइज बात कर लेंगे। और मुझे लगता है कि जब हम दस टेस्ट की व्याख्या कर लेंगे, आदिकाल के सौ प्रश्न बनेंगे और सौ प्रश्न की जब व्याख्या करेंगे तो लगभग आदिकाल उसमें आ जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें, मतलब हम एक बार सिद्धों की बात करेंगे तो मुझे लगता है लगभग बातें उसमें आ जाती है, जैनों की बात करेंगे तो लगभग बातें उसमें आ जाती है।
तो जो बड़े मेगा टेस्ट होंगे लास्ट में दो, पूरे फर्स्ट पेपर का एक और पूरे सेकंड पेपर का एक, उसकी व्याख्या नहीं करेंगे। वो मैं पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई बार विद्यार्थी कहते हैं गुरुजी बताया कुछ था कर कुछ रहे हो। तो कोशिश करता हूँ मैं कि जो बात मैं कहूँ उस पर खरा उतर पाऊँ। बहुत बार परिस्थितियाँ नहीं होती, बहुत बार चीज़ें बदलती भी है, हम इंसान हैं तो उसी हिसाब से चीज़ें आसपास चलती रहती है। तो हम दस टेस्ट हैं उनकी व्याख्या भी करेंगे, उनकी विश्लेषण भी करेंगे और जो बातें समझने लायक है उनको समझेंगे। इस हिसाब से ये एक श्रृंखला चलेगी। अगर आपको लगता है, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो बिना टेस्ट सीरीज़ की तैयारी कर सकते हैं, तो मैं उन्हें बहुत अच्छा मानता हूँ। बिना टेस्ट भी आप तैयारी करें। टेस्ट सीरीज़ केवल और केवल एक तैयारी करने का, एक पाठ्यक्रम पूरा करने का माध्यम है। बहुत सारे विद्यार्थी ये सोचते हैं कि टेस्ट में से प्रश्न आ जाएंगे, तो ऐसा दावा मैं नहीं करूँगा। कम से कम इतना ज़रूर है कि जो पैटर्न जितने हैं आदिकाल में, पैटर्न जो है आदिकाल में जितने प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं उतने प्रकार के प्रश्न बनाने की कोशिश की जाएगी। जितने पैटर्न हो सकते हैं उतने पैटर्न के प्रश्न बनाने की कोशिश की जाएगी। कोशिश करेंगे कि एक प्रश्न के माध्यम से आप चार प्रश्न हल कर सकें, विकल्प ठीक से दिए जा सकें, बार बार ऐसी चीज़ें प्रश्नों में डाली जा सके जिससे आपको दिमाग लगाना पड़े, जो आपको सोचने में मजबूर करे, जहां आपकी असली मतलब जो तैयारी है उसका मूल्यांकन हो सके। ऐसी कोशिश रहती है। ऐसा नहीं है कि जो पेपर हम बनाएंगे उसमें से कुछ प्रश्न वो आरपीसी के पेपर में पूछे जाएंगे, ऐसी संभावना आ जाए तो संयोग मात्र है। अगर ऐसा हो जाता है, कुछ प्रश्न वहाँ पूछे जाते हैं तो ये संयोग मात्र होता है, उसमें मतलब यूँ नहीं है कि हमने दिया था और वो वहाँ पे आ गया, ऐसा कुछ नहीं है। इसके अलावा कोई बातचीत होगी तो हम आपस में संवाद कायम करेंगे। तो मुझे लगता है कि ये एक प्रयास है, इस प्रयास से आप जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।